Hello friends, welcome to Science Magnet. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं eyeflu की। आप लोगों को पता है अलग-अलग न्यूज़ चैनल पे, अलग-अलग आप लोग न्यूज़पेपर के माध्यम से एक ही चीज़ आप लोग आ, समझ रहे होंगे कि दोस्तों eyeflu का जो कहर है वो बढ़ता जा रहा है। इवन आपने अपने आसपास में भी कई लोगों को देखा होगा जो इससे ग्रसित हो रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग समझते हैं कि यार eyeflu एक्चुअल में है क्या, क्यों ये इतनी तेजी से बढ़ रहा है, इसके लक्षण क्या है और किस प्रकार हम लोग इससे बचाव कर सकते हैं। देखिए दोस्तों अलग-अलग आप लोग न्यूज़पेपर में देखोगे सब जगह आप लोगों को eyeflu eyeflu यही सुनाई देगा। इवन दोस्तों अलग-अलग गवर्नमेंट ने तो अलग-अलग प्रकार की एडवाइजरी जारी करी गई है बच्चों के लिए, विभिन्न विभिन्न वर्गों के लोगों के लिए कि आप लोगों को ये करना है, ये नहीं करना है। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग इस eyeflu के बारे में समझते हैं जो आप लोगों की आई को बहुत ज्यादा तकलीफ पहुंचा रही है, एक्चुअली में है क्या। देखिए दोस्तों eyeflu को हम लोग पिंक आई या conjunctivitis के नाम से भी जानते हैं। सबसे पहली चीज दोस्तों इसमें होता क्या है, जैसे आप लोगों की हेल्दी आई, अगर आपको कोई भी बीमारी नहीं है तो आप लोगों की हेल्दी आई कुछ इस प्रकार से होगी। लेकिन दोस्तों जिस व्यक्ति को eyeflu हो जाता है उसका जो ये वाला पार्ट है ना, व्हाइट वाला पार्ट, वो क्या पड़ रहा है दोस्तों, रेड पड़ रहा है, ठीक है। और बहुत ही ज्यादा इसमें इरिटेशन हो रही है, बहुत ही ज्यादा बर्निंग हो रही है, बहुत ज्यादा जलन हो रही है। अब एक्चुअली में इसमें हुआ क्या, देखो ये हमारी आंख है ना, ये जो व्हाइट वाला पार्ट है ना, इसको हम लोग बोलते हैं Conjunctiva. तो ये जो eyeflu डिजीज है ना, इसमें इंफेक्शन जो हो रहा है वो इसी वाले पार्ट में हो रहा है, Conjunctiva में, जिसकी वजह से ये वाला पार्ट जो है वो रेड पड़ रहा है, ठीक है। अब आप लोग एक चीज और देखेंगे, आप लोगों को पता है हमारे आंखों में आंसू आते हैं, चाहे वो खुशी के हो चाहे वो गम के हो, अलग-अलग प्रकार के। तो जो आंसू निकलते हैं ना वो निकलते हैं आप लोगों के इस ग्लैंड से, जिसका नाम है लैक्रिमल ग्लैंड। इसी से आप लोगों के टीयर्स निकलते हैं जो कि आप लोगों के आंखों के कॉर्नर पे होती है। दोस्तों इन्फेक्शन अगर बहुत ज्यादा हो रहा है तो आपकी ये वाली ग्लैंड पे प्रभावित हो रही है, तो जितना टीयर्स, जितने आंसू निकलने चाहिए थे उससे ज्यादा निकल रही है, इसलिए आप लोगों लोगों की आंखें क्या हो रही है, काफी गीली हो रही है। चलिए ये चीज तो समझ में आ गई कि एक्चुअली में eyeflu है क्या। लेकिन दोस्तों इसके हम लोग समझते हैं कारण और सिम्टम्स, कैसे पता लग सकता है कि किसी व्यक्ति को eyeflu है या नहीं है। तो सबसे पहला दोस्तों जो ये वाला पार्ट है Conjunctiva जिसे बोल रहे हैं हम लोग, वो पिंक या आप लोगों का रेड कलर का हो जाएगा। काफी ज्यादा आप लोगों की आई से वाटर का डिस्चार्ज होगा, आप लोगों का माइल्ड पेन होगा, है ना, दर्द वगैरह होगा, आपकी जो नाक होगी वो बहने लग जाएगी। दूसरी बात दोस्तों आई क्रस्टीनेस यानी आंखों में एक पपड़ी सी बनना स्टार्ट हो जाएगी, जो आप लोगों की आंखों की पलकें हैं ना उसमें भी क्या आ जाएगी, सूजन आ जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं सर इसका कॉज क्या है, इसका कारण क्या है। देखिए अभी क्या हो रहा है, जिन भी व्यक्ति को eyeflu हो रहा है वो सीधे मेडिकल स्टोर पर जा रहा है कि भैया इसकी दवाई दे दो, और वो सोच रहे हैं अपने आप सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों एक्चुअली में इस eyeflu के अलग अलग कारण है। जैसे मैं आप लोगों को बोलूं किसी व्यक्ति को फीवर हो गया, अब दोस्तों फीवर जो है आप लोग सोचोगे पैरासीटामोल लेने से रुक जाएगा, लेकिन यार वो फीवर हुआ किस वजह से ये तो आप लोग देखो।
अगर दोस्तों हो सकता है एड्स की, भाई एड्स का भी एक सिम्टम्स है फीवर, कोरोना का भी एक सिम्टम्स है फीवर, नॉर्मल आप लोगों के वायरल इन्फेक्शन हो गया उसका भी एक सिम्टम है फीवर, कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया इसका भी कोई ये सिम्टम है फीवर, या आप लोग बहुत ज्यादा स्ट्रेस में उसकी वजह से भी फीवर आ सकता है। सिमिलरली दोस्तों जो eyeflu है इसके कई कारण हो सकते हैं। ये किसी वायरस की वजह से भी हो सकता है दोस्तों, ये किसी बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है, ये किसी केमिकल की वजह से भी हो सकता है दोस्तों। तो उसी अकॉर्डिंग आप लोगों को इलाज लेना पड़ेगा। जैसे अगर हम लोग बात करें इस मौसम में ये ज्यादा क्यों फैल रहा है, क्योंकि मैक्सिमम जो eyeflu होता है ना वो बैक्टीरिया, वायरस इनकी वजह से होता है। और ये बारिश के दिनों में बहुत ज्यादा ह्यूमिडिटी यानी बहुत ज्यादा उमस होने की वजह से ये जो सूक्ष्म जीव है ना बैक्टीरिया, वायरस, ये बहुत ज्यादा ग्रो करते हैं, जिसकी वजह से जो eyeflu है वो काफी आप लोगों का बढ़ रहा है। जैसे मान लो इस रूम में एक बैक्टीरिया है अभी जो आप लोगों की आंखों को प्रभावित कर सकता है, आप कैसे भी आ, आप बैक्टीरिया आपकी आंखों में चल गया ना वो तो आपको eyeflu कर देगा। लेकिन अगर इस रूम में जहां पर भी आप लोग बैठे हैं वहां पर एक ही जगह हजार बैक्टीरिया है तो आप लोगों के ज्यादा चांसेस है ना eyeflu के। बहुत बढ़िया। चलिए तो सबसे पहला इसका कारण या इसका प्रकार क्या हो जाएगा दोस्तों, वायरल conjunctivitis. दोस्तों वायरल conjunctivitis वो eyeflu का प्रकार है जो कि किससे वजह से होता है, वायरस की वजह से होता है। आप लोगों को पता है इस पृथ्वी पे लाखों करोड़ों प्रकार के वायरस पाए जाते हैं और हर वायरस के अलग अलग नाम है। जैसे एड्स एचआईवी की वजह से होता है, समझ पा रहे हो आप लोगों को। वैसे ही हर बीमारी का जो वायरस है उसका नाम अलग अलग है। तो दोस्तों इसका भी जो वायरस है वो अलग अलग टाइप के वायरस से हो सकता है। मैक्सिमम जो आप लोगों का एक नाम दिया जाए तो वो एडिनो वायरस इसका नाम हो जाएगा। दोस्तों ये हाईली कॉन्टेजियस है, यानी एक व्यक्ति संक्रामक का मतलब इसका संक्रमण बहुत जल्दी फैलता है। दूसरी बात ये आपकी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है ना, जिसके माध्यम से आप लोग रेस्पिरेशन कर पाते हो, सांस ले पाते हो, जिसके माध्यम से एयर आप लोगों के लंग्स तक जाती है, जो पूरी की पूरी ट्रैक्ट ना ये साथ में इनको भी इन्फेक्ट करता है। और दोस्तों इस वाले conjunctivitis में या इस वाले eyeflu में आप लोगों की जो आंखें होती है वो लाल हो जाती है और बहुत ज्यादा वाटर का डिस्चार्ज होता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बैक्टीरियल conjunctivitis की। बैक्टीरियल conjunctivitis क्या होगा, वो वाला eyeflu जो बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है। बैक्टीरिया को हिंदी में बोलते हैं जीवाणु। जैसे आप लोगों को पता है जो टीबी बीमारी होती है वो बैक्टीरिया की वजह से होती है, जो कोलेरा जो डिजीज होती है वो भी एक बैक्टीरिया की वजह से होती है। आपको पता है दोस्तों जो वो डायरिया जो होता है, लूज मोशन, वो भी बैक्टीरिया की वजह से होता है। टाइफॉइड जो होता है वो भी बैक्टीरिया की वजह से होता है। तो ये भी आप लोगों का एक बैक्टीरिया की वजह से हो सकता है। तो जब बैक्टीरिया की वजह से होता है तो इसके सिम्टम्स क्या है, आप लोगों की जो आंख होगी थोड़ी सी कॉर्नर से मोटी हो जाएगी, थिक हो जाएगी, येलोइश ग्रीन कलर का, पीले हरे कलर का कुछ आप लोगों के आई से पदार्थ निकलेगा। और आपकी जो देखो आप लोग कुछ इस टाइप से, और आप लोग की जो आई होगी ना वो रेड या पिंक कलर की हो जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं एलर्जिक conjunctivitis. अगर किसी एलर्जी की वजह से आप लोगों को eyeflu हो रहा है तो उसको, या conjunctivitis हो रहा है तो उसको एलर्जिक conjunctivitis होता है, conjunctivitis बोलते हैं। अब ये एलर्जी क्या होता है, देखो जैसे मान लो आप कहीं पर हो, वहां पर बहुत ज़्यादा डस्ट है, धूल है, तो वो धूल के पार्टिकल अगर आपकी आंखों में जाएंगे तो आपकी आंखों को में इन्फेक्शन प्रदान करें, इन्फेक्शन प्रोवाइड करेंगे, समझ लो, तो इसकी वजह से भी हो सकता है। और सर सर मैं तो कहीं पर डस्ट पे जा ही नहीं रहा, मैं तो बढ़िया घूमने गया था सर कहीं खेतों में, तो मेरे को कैसे हो गया? देखो एक्चुअली मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे आपको पता है ह्यूमंस बच्चे कैसे करते हैं, मेल पार्ट से कुछ होता है फीमेल पार्ट में जा, जाता है, आपको पता है ना। वैसे ही दोस्तों कभी आपने सोचा है जिन प्लांट पे फ्लावर्स होते हैं वो रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं? एक्चुअली में जो फ्लावर होता है ना उसका मैं थोड़ा सा स्ट्रक्चर बता दूं। बीच में आप लोगों का कुछ ऐसा पार्ट होता है, है ना, आप लोगों के साइड में देखोगे ऐसा पार्ट होता है, ठीक है, और ये आप लोगों की पत्तियां। दोस्तों एक्चुअली में ये क्या होता है, मेल पार्ट होता है। इस मेल पार्ट से छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो फीमेल पार्ट के अंदर जाते हैं, ये होता है फीमेल पार्ट। ये जो छोटे छोटे पार्टिकल जा रहे हैं ना, इसको बोलते हैं पोलेन ग्रेन, हिंदी में परागकण। तो दोस्तों बहुत हवा की वजह से ये पोलेन ग्रेन भी आपकी आंखों में जा सकते हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को eyeflu हो सकता है। या फिर दोस्तों आपकी है ना और कुछ डस्ट वगैरह हो, इसकी वजह से ही आप लोगों को हो सकता है। इसमें आप लोगों को ईचिंग बहुत ज्यादा होगी, आंखों में लालपन बहुत ज्यादा आएगा, और टीयरिंग मतलब जो आंखों से ये जो पानी आ रहा है ना वो बहुत ज्यादा आएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों एक होता है आप लोगों का जियांट पैपिलरी conjunctivitis, जिसे शॉर्ट में जीपीसी भी बोलते हैं। सर ये किस टाइप का है? एक्चुअली मैं आप लोगों को पता है बहुत सारे लोग हैं जो कि कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल करते हैं, तो वो अगर बहुत समय तक कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल करेंगे तो उनकी आंखों का ये जो Conjunctiva वाला पार्ट है ना, इसमें इन्फेक्शन हो जाएगा, eyeflu हो जाएगा। तो ये भी कारण है कि बहुत ज्यादा कॉन्टैक्ट लेंसेज का यूज करने से भी ये वाली समस्या हो सकती है। अब किसी व्यक्ति को जो हो रही है वो देखना पड़ेगा वायरल की वजह, उनका वायरस की वजह से हुआ है, बैक्टीरिया की वजह से हुआ है, या किस वजह से हुआ है। अभी रिसेंट में जो आप लोगों के बहुत ज्यादा ये जो बीमारी देखने को मिल रही है ये मैक्सिमम बैक्टीरियल वाले हैं और वायरल वाले हैं। चलिए सर केमिकल conjunctivitis भी होता है कि? बिल्कुल। अगर मान लेते हैं आप लोग कोई ऐसी जगह खड़े हो जहां पर बहुत ज्यादा स्मोक है, धुआं है या अलग अलग केमिकल्स निकल रहे हैं, तो ऑब्वियसली वो आपकी आंखों में जलन तो होगी, आपकी आंखों को प्रभावित करेंगे, तो eyeflu इनकी वजह से भी हो सकता है। स्मोक हो गया, कोई केमिकल हो गया, कोई फ्यूम हो गया, इसमें भी दोस्तों वही सेम चीज है, इरिटेशन होगी, जलन होगी और आप लोगों की जो आंखें होगी ना वो लाल पड़ जाएगी, रेडनेस इसमें आ जाएगी। चलिए सर ये बात तो समझ गया, अब मुझे ये बताओ ट्रांसमिशन कैसे होता है? ट्रांसमिशन का मतलब एक व्यक्ति से सर दूसरे व्यक्ति में कैसे फैल रही है, मुझे ये बताओ। दोस्तों एक सिंपल सी चीज मुझे बताओ, जैसे मान लेते हैं मुझे eyeflu हुआ, मुझे eyeflu हुआ, मेरी आंख में संक्रमण हुआ, बहुत ज्यादा पानी निकल रहा है, मैं से मैंने ऐसे कर लिया, ठीक है, ऐसे करके अब दोस्तों मैंने मेरी आंख में बहुत सारे बैक्टीरिया बैठे हैं, वो जो मेरी आई में आई को बीमार करके बैठे हैं। जब मैं ऐसे करूंगा मेरे हाथ में बहुत सारे बैक्टीरिया आ जाएंगे। मैंने आप लोगों से हाथ मिलाया, आपने दोस्तों हाथ मिला लिया और बढ़िया आप भी चलते अगर ऐसा कुछ कर रहे हैं तो बैक्टीरिया आपके हाथ वाले आपकी आई में एंटर कर जाएंगे, जिससे आपकी आई इन्फेक्ट हो जाएगी। या मान लेते हैं दोस्तों मैंने कहीं पर और जगह हाथ लगा दिया, आपने उस जगह हाथ लगा दिया, और फिर भाई जनरली हम लोग हाथ लगाते हैं अपने चेहरे वगैरह पे, तो वो जो आप लोग के बैक्टीरिया वायरस होंगे वो आपकी आई के अंदर एंटर कर जाएंगे, जिसकी वजह से आप भी क्या हो जाएंगे, संक्रमित हो जाएंगे, ठीक है। तो सर ट्रीटमेंट बताओ। दोस्तों अगर बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है तो आप लोगों को एंटीबायोटिक वाली एंटी ये जो आई ड्रॉप होती है वो यूज करनी चाहिए। अगर आप लोगों को वायरस की वजह से हो रहा है, वायरल conjunctivitis हो रहा है, ठीक है, तो ये बेसिकली आप लोगों का वीक में दो वीक में अपने आप सही हो जाता है। फिर भी दोस्तों आप लोगों को बहुत ज्यादा आप लोगों को इरिटेशन हो रही है, बहुत ज्यादा ये हो रही है, तो apply warm compresses to reduce discomfort, है ना, मतलब थोड़ा सा हल्का सा गर्म कर लो, हल्का सा, और इसको अपने यहाँ पर आंखों में लगाओगे आपको काफी आराम मिलेगा, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आप लोगों को वो डायग्नोस करना पड़ेगा ना कि कौन सा वाला है, वो आप लोगों को डॉक्टर बताएंगे, ठीक है। चलिए, यूज लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप आप लोगों को इसमें यूज करना पड़ेगा, डॉक्टर आपको हंड्रेड परसेंट सजेस्ट करेंगे। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बैक्टीरियल conjunctivitis. तो इस वाले केस में जो एंटीबायोटिक वाली आई ड्रॉप लेनी चाहिए, जो, जो आई ड्रॉप डालते हैं ना इसके अंदर एंटीबायोटिक होती है। एंटीबायोटिक क्या होती है? ऐसी दवाएं जो बैक्टीरिया को खत्म करती है, जो बैक्टीरिया के इंफेक्शन से आप लोगों को बचाती है। एलर्जिक conjunctivitis में आप लोगों का क्या होगा, एंटीहिस्टामिन आई ड्रॉप यूज करना पड़ेगा। अब ये सर एंटीहिस्टामिन आई ड्रॉप क्या होता है? देखो दोस्तों आपने देखा होगा जब कभी आप लोग डस्ट में जाते हैं, धूल वगैरह में जाती है, आप लोगों को बहुत ज्यादा छींकें आती है क्या, खांसी आती है क्या? बिल्कुल। कभी आपने सोचा है वो क्यों आती है? क्योंकि देखो वो डस्ट पार्टिकल आपकी बॉडी के लिए अच्छे नहीं थे, तभी तो आपकी बॉडी को छींक आई, खांसी आई और उन डस्ट पार्टिकल को बाहर निकाल दिया। एक्चुअली में जब भी आपकी बॉडी के अंदर कोई डस्ट पार्टिकल एंटर करता है तो आपकी बॉडी में एक केमिकल बनता है जिसका नाम है हिस्टामिन। दोस्तों ये हिस्टामिन जब बनेगा ना तो आप लोगों को खांसी आएगी, छींक आएगी, जिसकी वजह से वो डस्ट पार्टिकल बाहर निकल जाएगा। तो अगर आप लोग एंटी हिस्टामिन का यूज करोगे तो आप लोगों को छींके खांसी ये नहीं आएगी। समझ में आ गया क्या? तो इस आई ड्रॉप से आपका इलाज तो होगा ही और एंटी हिस्टामिन होगा, आपकी बॉडी में हिस्टामिन ज्यादा नहीं बनेगा, वरना बार बार छींके खांस पानी निकलता रहेगा आप लोगों का, ठीक है। और सेम इधर भी आप लोग cold compresses to reduce inflammation, यहां पर आप लोग थोड़ा सा ठंडे पानी से थोड़ा सा सेक कर सकते हो। चलिए दोस्तों केमिकल conjunctivitis में सबसे बेस्ट है आप लोग आंखों को है ना पानी से धोए, क्योंकि दोस्तों आपकी आंखों में जो केमिकल वगैरह होगा वो इससे निकल जाएगा। लेकिन एक चीज आप लोग ध्यान रखेंगे, अगर कोई बैक्टीरियल किसी देखो अच्छा आपकी आंख क्या है, बिल्कुल सही है, आप लोगों को पता है दोस्तों जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो कई जगह पनपते हैं, पानी में भी पनपते हैं। तो दोस्तों अगर मान लो आपको पानी गंदा आ रहा है, अगर वो वाले पानी से अगर आप लोग आँख धो रहे हो, पत, क्या पता उसमें वाले बैक्टीरिया हो तो आप लोगों की आंखों को eyeflu हो जाएगा। समझ गए बात को? तो पानी जिससे अगर आप लोग धो रहे हैं तो वो साफ पानी होना चाहिए। चलिए तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो समझ में आएगा। इसका सिंपल सा जो एक तरीका है जिसकी वजह से आप लोग रोक सकते हो, wash over hands often with soap and warm water. अपने हाथ को आप लोग बार बार धोएं, क्योंकि दोस्तों हो सकता है आपके हाथ इस जगह कांटेक्ट में आए हो, ऐसी जगह जहां पर वो बैक्टीरिया पड़े हो, वायरस पड़े हो, ठीक है। तो अगर आप लोग अपनी आंखों पे लगाएंगे तो आप लोगों को भी तो हो सकता है ना, ठीक है। अगर सोप और वाटर मतलब पानी से सोप एंड वाटर यानी पानी और साबुन से धो। अगर वो नहीं है तो आप लोग अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर यूज करिए जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ऐसे ही खत्म कर देते हैं, ठीक है। और अवॉइड टचिंग और rubbing your eyes. I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much. Video को दोस्तों लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को मिलते रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। अपने वैल्यूएबल कमेंट जरूर करिए। Bye bye.